दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 7 अगस्त उन्नीस में रिलीज हुई तहलका फ़िल्म के बारे में। 7 अगस्त को रिलीज हुई थी ये फ़िल्म साल उन्नीस को और आज है 8 अगस्त 2020, यानी कि कल 7 अगस्त 2020 को तहलका फ़िल्म ने अपने पूरे 28 साल कर लिए हैं। तो आज इसी फ़िल्म के बारे में हम बात करने वाले हैं। फ़िल्म से जुड़ी बहुत सारी ऐसी सच्ची बातें हैं, फ़िल्म से जुड़े बहुत सारे ऐसे अननोन फैक्ट हैं जो बहुत ही कम लोग जानते हैं, और साथ ही साथ फ़िल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं इस वीडियो में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं फ़िल्म तहलका की। धर्मेन्द्र, मुकेश खन्ना, नसीरुद्दीन शाह, आदित्य पंचोली, जावेद जाफरी, सोनू वालिया, एकता सोहिनी और अमरीश पुरी इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था अनिल शर्मा ने और प्रोड्यूस किया था इस फ़िल्म को केसी शर्मा ने और म्यूजिक दिया था इस फ़िल्म को अनु मलिक ने। और फ़िल्म के गानों की तो बात ही नहीं डाली थी, उस टाइम के बड़े ही सुपरहिट गाने थे इस फ़िल्म के। दिल दीवाने का डोला, इस गाने ने तो सबका दिल जीत लिया था। बजट था इस फ़िल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फ़िल्म ने तकरीबन पांच करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े दस करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन एडवेंचर थ्रिलर फ़िल्म थी और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी हिट साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं फ़िल्म से जुड़े कुछ अननोन फैक्ट के बारे में। नंबर एक, दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि तहलका फ़िल्म में कैप्टन राकेश की भूमिका आदित्य पंचोली ने निभाई है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि सबसे पहले कैप्टन राकेश की भूमिका संजय दत्त को ऑफर की गई थी, लेकिन फ़िल्म में काम करने के लिए संजय दत्त के पास डेट खाली नहीं थी, जिस वजह से बाद में इस फ़िल्म में आदित्य पंचोली को लिया गया था। नंबर दो, दोस्तों साल उन्नीस सौ बयानवे में विश्वात्मा मल्टी स्टार फ़िल्म रिलीज हुई थी, जिसमें हमें बॉलीवुड के बड़े बड़े दिग्गज कलाकार नजर आए थे। और विश्वात्मा फ़िल्म के बाद नाइन्टीज की तहलका फ़िल्म दूसरी सबसे बड़ी मल्टी स्टार फ़िल्म थी, जिसमें हमें बॉलीवुड के कई दिग्गज कलाकार एक साथ नजर आए थे। और वैसे अगर देखा जाए तो अनिल शर्मा की भी नाइन्टीज में ये एक बड़ी मल्टी स्टार फ़िल्म थी। नंबर तीन, दोस्तों तहलका फ़िल्म का शोम शोम वाला गाना तो आपने जरूर सुना होगा और ये गाना उस टाइम बड़ा ही पॉपुलर हुआ था और दर्शक आज भी इस गाने को बेहद पसंद करते हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि इस गाने को खुद अमरीश पुरी साहब ने गाया था अपनी आवाज में। और इसके अलावा तहलका फ़िल्म का वो डायलॉग डोंग कभी रॉन्ग नहीं होता, ये डायलॉग भी उस टाइम बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हुआ था। नंबर पांच, दोस्तों तहलका फ़िल्म में एक गाना है दिल दीवाने का डोला। इस गाने को सबसे पहले सुरेश वाडकर और अनुराधा पौडवाल के साथ रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन उस टाइम कुमार शानू की डिमांड बहुत ज्यादा थी और इसीलिए सुरेश वाडकर का गाना हटाकर कुमार शानू के साथ इस गाने को फिर से रिकॉर्ड किया गया था। और इसी बात को लेकर सुरेश वाडकर अनिल शर्मा से काफी नाराज हो गई थी। नंबर छह, दोस्तों अनिल शर्मा तहलका फ़िल्म की शूटिंग बैंकॉक में करना चाहते थे, लेकिन अनिल शर्मा को ऐसा करने के लिए विदेशी मुद्रा नहीं मिली थी।
नंबर सात, दोस्तों जब तहलका फ़िल्म की कास्ट को फाइनल किया जा रहा था तब तहलका फ़िल्म में अनिल शर्मा की गर्लफ्रेंड स्वप्ना एक मुख्य भूमिका चाहती थी, लेकिन अनिल शर्मा ने अपनी गर्लफ्रेंड से झूठ बोल दिया कि फ़िल्म में जगह खाली नहीं है, उनके लिए फ़िल्म में कोई भी भूमिका नहीं है। लेकिन उसके बाद जब स्वप्ना को इस बात का पता चला कि अनिल शर्मा ने उनसे झूठ बोला है, तो तभी उन्होंने अनिल शर्मा से अपने सारे रिश्ते खत्म कर लिए थे। नंबर आठ, दोस्तों इसके अलावा तहलका फ़िल्म साल उन्नीस सौ बयानवे की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली पांचवी सबसे बड़ी फ़िल्म थी और पांचवें नंबर पर थी और इस फ़िल्म ने इस साल की विश्वात्मा, जिगर, बोल राधा बोल जैसी फिल्मों के रिकॉर्ड भी चकनाचूर कर दिए थे और इन फिल्मों को पछाड़ दिया था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अगर आप भी जानना चाहते हैं अपनी पसंद की किसी भी मूवी के बारे में तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। Thank you.